हेलो स्टुडेंट्स अपना रुटुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकिंदरा जावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी क्लास 10 के उडान वेच के पोलिगमेल चेप्टर का थार लेक्चर लेकिन आप हमें कौनगों से टॉपिक्स को चबर करना है आज के लेक्चर में में जली दो टोपिक्स को बढ़ने वाले हैं एक टोपिक होगा हमारा वेल्यू ओफ पोलिगमेल की से निकाली जाती है और तब किसी भी पॉलिणोमेल की वेल्यू का क्या मीनिंग होता है और दूसरा इसको समझने के लिए हम लोग यहां पर थोड़ा सा इसको बेसिक तरीके से यहां पर मैं समझाने की कोशिच करता हूं तो देखुँ जिससे आप लोगों को बहुत अच्छे से समझने आ जाएगा इसके हमें वेल्यू फाइंड करनी है जिसने यहां पर बोल दिया कि एक सब्सक्राइब हो सकती है कोई भी रियल नंबर हो सकते है कोई भी रियल नंबर है यहां पर हमें क्या करना है एक्स बराबर एक के उपर इस पोलिनोमेल की वेल्यू बता दी तो इसकी वेल्यू का मतलब यह होता है जहां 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 जिसे यहां पर कुछ होगा यहां पर पहुत बहुत सारी वेल्यूम कलने फॉट इस लिए गिए ऊंक्छेव कमाई करने यहां जहां जहां एक्स है उस और आघे यही हमारा क्या हो जाएगा फाइनल रिजट हो जाएगा इसका इस्टेटमेंट भी देख लेते हैं तो क्या बोला है इस पी एक से पॉलिजटमेंट है और एक से रिप्लेस कर दिया जाए तो जो वेल्यों में मिले यह उप्टेंट होगी उसी को क्या इन पी एक से एक से रिप्लेस करेंगे उसके बाद में इस कोड़ वेल्यों ओफ पी एक से ए एक से इक पॉलिजटम था उसके अंदर एक से बीजटम्या था हमें क्या करना था एक सब्सक्राबर तो एक कि रिप्लेस कर दिया और फिर हमने आगे हों किया और स्वोल करने के बाद में क्या हुआ हमारा भूचरीज़़ निकल क्या है अभी एक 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 जांपल से और अच्छे से समझा दूगा तो जो फाइनल दिज़़न हमारा निकल क्या है वही हमारा क्या हो गया उस एक्स बराफर एक उपर उस पोलिदोर्बेल की वेल्यू हो और श-घंच के उपर हमारे को पौमियारना इस पोलिदोर्मियल फेल्यू बता निए तो अभी हमने क्या सीके इजहां जहां कौरी नोगर्मेल फेल्यू फेल्यूमियल क्या कर देंगें फ्रेंगेंगें वह पौलियू मेर्यूष पी एकस एट x River minus 2 कितनी हो कि पी एकशेवावपर क्या प्रेश हो जाएगा minus 2 उसमेल को कहा लेगे minus 2 बराबर यहाँ इस कितना आए का cube है यादि minus 6 multiply minus 2 का plus 11 multiply minus 2 minus 6 ठीक है I hope यह चीज आप लोगो कहे है आपक समझ में आगे होगी इसके बाद में मैं इसका solution यहां लिख रहा हूँ, इधर, तो देखो, minus 2 को की power 3 है, मतलब 3 time multiply करना है, तो पहले 2 2 जा 4, 4 2 जा 8 होगे, अब minus को, पहले minus को minus से multiply किया, प्लस होगे, प्लस वाले, उसको minus से multiply किया, तो minus होगे, यानि उसका यो आया, अब भी minus 2, मना पर इतना है इसका वाला, जो result है, मैles का 8 है, अब बात करें, minus के 2 को, स्कॉर का balance, तो minus के 2 को multiply करना है, minus, minus, plus होगे, तो 2 को 2 से multiply करेंगे, तो कितना ह경गे, 4 होगे, फिर 4 को फृर्दर किसे multiply करना पड़ेगा, 6 से multiply करना पड़ेगा, तो कितना हैंगे, 24 होगे, उसके बाद में जा होग कितना है एक इस टोने कर दो कितना हो गया मैन इस फ़र टी खौर मैनस इसे को करोगे तो यह स्टी थो मैनस ट्री होगे तो मायने सबक्ड और सब्सक्राइब कर दोगों कैसे मीननस सब्सक्राइब वहां वहां किया कि अग्णा के सक्थ कर दिया इसे मातला इस पर भंफ को मैँनस पर टीन माइनस और है कलोगे तो माइनस माइनस तो भ्लस हो गया तो टूजा झा पॉर हो गया और फ़ोर को फिस्लिक्स इक लोगे तो 54 आए चले मैनस का लिए प्लस कह ये ऊपिशच रहए और 29 अश्लिच सेयससे अगे और इस माईनस ऐट को और माईनस ना डिक को करोगे करोगे तो इस तर्टीbell हो जाएगा मpiejनद Самी फॉर म्हा earning टूसरीं हो के प्लस सेवन वह प्लस एक्स प्लस सेवन है तो हमारे को पी माइनस त्रिफाइड करना है इसका मतलब क्या है इस पॉलिनोमियल की इस पॉलिनोमियल में क्या करता हूं यहां पर इसका सॉलिशन लिख रहा हूं जाहा जाहा एक्स है वहाँ वहाँ क्या रिप्लेस कर देता हूं तो क्या बनेगा माइनस थ्री का सोरी पी माइनस थ्री बराबर बनेगा माइनस थ्री का क्यूग माइनस माइनस थ्री का इस्वायर प्लस माइनस थ्री और प्लस सेवन बनेगा अब माइनस थ्री का क्यूग करना है यहनि पहले तो माइनस थ्री का क्यूग करना हूं फिर माइनस वाले साइन क सब्सक्राइब करना है और यह पहले इन सब को कमेंट कर लेते हैं तो यहां कितना हो जायता हुआ उसमें प्लस का सब्सक्राइब करोगे तो यह कुछ उप्संद यह श्युक्iki करते हैं है अब हम कुछ ऑर के उसमें पर इसे कि यह वाला जो वाला अच्छे से किलिए हो जाएगा तो देखू तो हमारा जो पहला question है क्या बोला है कि इसका मतलब क्या होगा इस वाले case में तो हमारे को इस वाले case में तो हमारे को क्या मतलब क्या है तो जहाँ जहाँ पॉलिणोमियल में वेलियबल x से वहाँ वहाँ क्या रिप्लेस कर देंगे कितना एगा 2 multiply 2 power 3 minus 13 मंटिप्ला रुषपायर प्लास 17 मंटिप्ला टू प्लस 12 आएगा अभेगो तुू की पावर 3 कितना होगा 8 तूटु जाए 8 को तूसे मल्टिप्लाइक हे तो 16 आगे तूटू जाब 4 होगया 4 को 13 से मल्टिप्लाइक करोगे तो यह उगए minus का 52 की minus का था यहां पर कितना हो जाएगा सबटीन तो जाएगा थर्टी फोर और फिर प्लस का ट्वेल ऐसे कैसे चाहिए अब सारे प्लस वालों को पेले एक साथ इंट करते हो तो देखो थर्टी फोर सिक्स्टीन कितना होगा 50 50 और यह कितना होगा 12 62 हो जाएगा और 62-52 करेंगे तो 10 आग लिए तो क्या होगा f-3 जाहां जहां भीडिएवल होई वहाँ आद चीन्री रिप्लेस कर दो टू मल्टिप्लाइग माइनज का क्यूब माइनज 13 माइनस 3 का इसक्तुएअ प्लस 17 मल्टिप्लाई माइनस 3 यहां देना है बीच में मल्टिप्लाई है और प्लस का 12 7 में चली रहे हैं तो यहां क्या हो ओगा माइनस 3 का क्यूब करना पड़ेगा पहले तो 339 930 27 माइनस मानेस प्लस । Golden देख य हमने का मारे माने का मैनस थी का स्कुआ करोंगे तो मानस मैनस क्या हो जाएगा 3 3 9 तो इसका क्या आयगा 9 आयगा और यहां पर क्या होगा तो मैनस का स्वंटीं 3 5 1 आगया और प्लस का 12 इसे कैसे चाहँ रहा है कि आप लोग खुद कैल्कुलेशन करना उसके बात में यह फाइनल इजल्ट आता है उसको आप मेंच करके देखना अगर आप लोगों का सही आता है नहीं आपना तो देखो इसको इससे माइनस का 54 यह माइनस का 117 हो जाएगा यह यह माइनस 51 है और यह प्लस का 12 है यह माइनस वाले तो 38 हो जाएगी अब 8 कैसे करें पढ़ें यह 50 और 50 100 होगे प्लस का बारत जब इन दोनों को एड करोगी तो कितना आएगा माइनस का 210 आएगा यह एफ माइनस 3 की जो वेल्यों है वह कितनी आएगे हैं माइनस का 210 आए हो पीठी आप लोगों के समझ में आगे जोगी एक बारूर देख लेते हैं कुछ गलब तो नहीं हो आएगा माइनस 3 का क्यूट करना था माइनस 15 से बण dedicate का यह किरना था ना हिन माइनस जिली को कि समय करना था 51 घडि जो प्लस का 12 एलग दोनों का मैंस का तो表के इन दोनों का मैंटिक्रियं माइनस का 12 का 2, केली कितना आया, बनाया, 5, 5, 10, 11, 12, और यहां पर कितना आ रहा है, केली बनाया, फिर कितना रहा है, 2, 2, 2, 2, 2, 12 करना है, तो इसमें से इसको माइनस वाना बढ़ा है, इसलिए माइनस का 210 आएगा, I hope एचिक आप लगों के समझ में आगी लोगी, मैक्स 3 केर्शन्स हो ले, इनको भी देखते हैं, यह थोड़े, अच्छे लेबल की केर्शन्स है, जान से समझ ना, देखुए, इस, PQ is equal दिया वाए है, U power 6, P U is equal दे रखा है, U power 6 plus 5, U power 4 minus 3, minus 6, U power 3 plus 2, और हमारे को P1 minus Q minus 1 की value find करने के लिए, पहले हम क्या करते है, P1 की value find कर लेते हैं, और Q minus 1 की value अलग find कर लेते हैं, इसमें से इसको subtract कर देगे, जो भी option हमारा आएगा, वो हमारा answer हो जाएगा, तो देखुए, सब्सक्राइब करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो पहले P1 find करते हैं, तो P1 के लिए इक्वेशन को use करना पड़ेगा, यहां क्या करना पड़ेगा, U की जगे पे क्या replace कर देना हमारे को, 1 replace कर देना है, तो क्या होगा, 1 की पावर 6, plus 5 multiply 1 की पावर 4, minus 6, multiply 1 पावर 3, plus 2 आएगा, अभी आप लोगो कोईची ध्यान अपनी है, तो इसका result हमेशा कितना आएगा, मैं यहां लिख गेता हूँ, 1 की पावर कुछ भी हो, रिजल्ट हमेशा कितना आता है, 1, आगे, वाले case में लोग, minus 1 की कुछ पावर करेंगे, तो यह भी मैं समझा देता हूँ, अगर minus 1 की पावर कुछ M दे रखी लिए, तो इसके दो रिजल्ट आ सकते है, इसका result 1 भी हो सकते है, minus का 1 भी हो सकते है, अगर M की वेल्यू क्या है, E1 है, मत्तब जो पावर है, वो E1 है, अभी मैं समझा हूँ, अभी एक बार, और minus 1 की पावर, अगर M की वेल्यू होड है, तो रिजल्ट माइनस वन आएगा, और M की वेल्यू अगर E1 है, तो रिजल्ट वन आएगा, इसको भी आप साहिपे Cloud Box बनाके इस तरीके का लिख सकते हो जो आप लोगों को याद रहना चाहिए होने समय तो देखों यहां तो क्या होगा वनी आएगा किती भी पावन आया प्लस 4 x 1 6 x 1 प्लस 2 तो यहां होगा 1 यहां होगा 5 मैं इसको आगे सोल करना हूँ 1 प्लस 5-6 प्लस 2 तो देको वाण 5 6 6 और 2-8 8-6 करेंगे तो के इतना होगा 2 उख दा वाद में हमारे को क्या निकालना है q-1 निकालन है तो यहां पर u की जगह पर क्या रिप्लेस करदेंगे minus power रिप्लेस करदेंगे इसवाली ओलिजम presup Раз dependent तो यहां के आए तो 6 multiply minus 1 की पावर 5 plus 4 multiply minus 1 की पावर 4 plus 3 multiply minus 1 की पावर 3 plus 1 अब देखो मैंने क्या बोला कि minus 1 की पावर 8 है तो minus 1 आएगा क्यों आएगा सम्झो देखें यह 5 अगो लिए यह समना 5 minus ना 5 आएगा मैनस ओनको 5 डिट्विट रहें minus minus plus हो गया plus minus minus माइनस हो गया फिर minus minus प्लस हो गया और फिर plus minus वापस माइनस हो गया तो हमारा overall जो सारे minus है वो multiply हो क्या देरहें कोड होने वाले के सम्झो क्या से रहें और यही 4 होता दोसको समझो कैसे करें minus minus plus होता plus minus minus होता फिर से minus minus क्या हो जाता plus हो जाता यानि कि power जब 4 थी यानि इवन थी दोस्वाले के सिश में क्या होता मारा जो रिजट आता हो positive निकल क्या आता तो यहां पी क्या होगा 6 multiply minus 1 plus 4 multiply 1 यहां पर प्लस का फॉर आएगा यहां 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 यह चीट है आप लोगों को समझ में आ लिए यह बेसिक चीट है जो आप लोगों को सेब्स क्लासों में सिखाई जाती है तो इसले में डायरेक्ट करना हो इनको अब यहां क्या होगा माइनस देख फॉर और वन तो कितना होगा और माइनस देख निकालना था तो अब हमारे को निकालना होगा आप लोगों को समझ में अब यह अच्छा आप लोगों को पता होना चाहीए उसके बाद में होनों यह वला कैसे करते हैं क्या बोला है इस वाले जो हमारा दे रहता है प्लस एकस इस वाले पोलियो आईगे इस ने खुद बोल दिया इस बार तो यहां पे क्या होगा यहां स्टार्ट करें है अनुछ बोला है धेयर्फोर एइस पोलियोमेल में क्या करें एकस को माइनस ए प्लस ए बड़ाबर कितना आएगा नहीं नहीं आएगा अधेको माइनस ए प्लस ए जो कितना हो गया जीलो हो गया केवल क्या बचा 9 बचा इस्क्वाइर बनाबर कितना दे रखा है नाइन दे रखा है हमारी दो इस वाली केस्टन में एकी भी डिफाइन कर दी थी अगर देखो जब भी एक तरफ इस्क्वाइर एक तरफ कुछ लिखावा और यह नम्मर क्या हो पोजिटिवू ठीक है तो हम क्या करते हैं दोनों कि अगर और आधर के दिखावाइर तरफ हमने इस्क्वाइर रूट लिया तो क्या बनेगा दिखो इधर की स्क्वाइर युट किया और एकशी दिमाग में ध्यान लगना कि जब भी दोनों तरफ इस्कारण में आगे कि कभी किसी लेक्ट्चर में बता दूँगा या हम लो कितना होगा एक रिजल्ट आएगा एक बड़ाबर प्लस माइनस का 3 हो सकता है एक और के समझ में आगे होगी एक और क्यों किस्टन बचा है उसको भी हम करते हैं सोल पहले आप इसको नोट कर लेगे इसको मैं नेक्स्लाइट पे लेता हूं और एक क्या सबस्कूल करवा कि फि पी एक स के बचतना है जर तो सब्तेरे कैंने तो सीडह सीधना लिख़्यह तो फिन अब क्या मतलब है कि जहा certified मैंनस एक्स कर दो मैंनस एक्स प्लस क्या हूँना mo प्लस-इक्स प्लस-बाइब ऑनुट वीत हो जाएगा वाल सरी का एक्सारी क्यारत हो जाएगा फिक्त इसमेस फेट MALE कितना बचा है कितना निकल के आएगा डिवाला ओप्शन जो कितना है सिक्स है आप लोगों को समझने आगे होगी यह वह थास्तान केस्टन है एक सेम ऐसा हम लोगों करते हैं जो अपने वेल्यू फाइंड करने वाला उससे लिटेड़ एक क्या हो गया इसको हमारे को क्या करन ओलें हैं इसका समय करों कि बचना out like illeust करके कुष निकल कर लूँस कर तो फिर क्या देखो वीडियो को देखो कि हमारे दौन का जो कोुछ की प्रेक्टिस हो जाएगी और सात में क्या होगा। इसे क्या कर सकते हो च्ञळ से युद्य के इंदर लिगने लिए Кस्टिसा में कोई स्भी क singles कि युद्य कमें लिखंड वर के दमिशक्ती आपको क्या होगा इस सब्सक्राइब तो आप उसको सुदार सकते हो जिससे आप लोगों की प्रेक्टिस बहुत अच्छी हो जाएगी और फाइनल एक्जामिटिशन में आप लोगों को इससे बहुत ज्यादा होने बाला तो चलिए देखो इसको आगे देखते हो लोग तो पी एक्स बराबर यह जिवन था हमारे क यह क्यासे लृट का सबस्का अच हो जाएका सिमिलर कि याँकर ना है उसे नंबर से मैंटिप्लाइग कि इतना चुरू रह रहे हो जाएक है सिसी लूट वाले नंबर को से मैंटिपलाइए किया नुटिए का ज़हाता तो इसक्वाएब टट आता उज्ट जाता है अभी के तेट जो नाइन के भी हो जांगाये वह चाहिंगा है उसके पूरा नमबर वाला पूरा पुरा अच्छे से डीचल में समझार जाते हैं में इसका प्रूफ भी बता देता हुं हें कहीं वैइं इसकौई रूट का मतलब पावर होती है 1 by 2 और multiply square root का मतलब यहां भी पावर न कितना है 1 by 2 और base जब सहीम होता है यह तो अप लोगों को याद होगा कि base जब सहीम होता है तो power से add हो जाती है है तो इसका रूट रिमूव हो जाएगा तो यहां पर क्या होगा जो पर इसके बिलुब के उपर कितने नहीं की तो देख पूप यह प्लागा इसको भी आप प्रियुक्त पहलेकं करता ह। अब हमारा जो सेकंड टोपिक है इस वाले क्षर का वो है Jbold of polynomial इसको देखते हैं इसका क्या मतलब होता है यहाँ पर देखना मैने स किसी Dy Нов houdfर किसी on Всемिल में कि यहां वारे को चीज़ यह concept को समझना हो जाए तो दिखो जीडों का मतलब क्या होता है उसको समझना होते हैं से मैं यहां समझा लोग फिर से स्टेट्मेंट को समझाता हूं तो जैसे मालों कि पॉलिदो में दे रखते हमारे को PX यहां पर हमने इस वेडियाबल की जगर प कितनी पीए और अगर यह X बराबर A के उपर इस पॉलिदो में कितनी मिल गई जीरो मिल गई अब इसका क्या मतलब वह देखो हमने कुछ भी नहीं किया जैसे हमने लास्ट कॉंसर्ट पढ़ाता कि वेल्यों पे पॉलिदो मेल वही किया हमने क्या किया पॉलिदो मेल की वेल टी है तो इस एक्स बराबर A कूई क्या बोला जाता है ? Dayot of Px फोलिदो Quanद इसको इस पॉलिदो का जीरो बोला जाताए यह समझ लो च्रांद कि वह पुट करते हमारे को वेल्यों करो आशन जीरो मिल जाता है तो तो उस एक्स बराबर A है इसको हम внут उसका नाम निखा रहे हैं जिसे राम नाम निकाला लॕह एकस बराबर एक को क्या बोल रहे हैं ऑफ इससे समझ में आ गई होगी और स्टेटमेंट नंबर है यह यह जिए जिरो इंगा सब्सक्राइब कुर्ण करने पर हमारे को पुलीघुट इसी चीट अब रहत है इस पॉलिणामिल का जीलो होगा काव होगा जब पीए की वेडियो कितनी मिले जीलो मिले इसी को मिल इस्ट्रेट्में की फूर्म में लिख दिया आप लोगों के समझ में आ गए भी अब देखो एक एचांपल से समझते हैं जिसे यहां पर PX क्या देखा है हमारे को XQ-6X2-11x-6 एक स्ट्रीट्ट्रीट्र इससे आप्छों क्या करते हैं इस पॉलिणामिल की तीन मेरे वेडियो दिलख हैं कि 1,2,3 इनके उपर वेडियो फाइंड करके देखते हैं जैसे मालनो कि 1 के ऊपर 0 आगी बेने इसका मतलब आप बोलेंगे कि जो 1 है वो इस वारे पॉरिजम मिलता क्या होगा जीरो होगा कि अगर मालनो जीरो आजाए तो भी होगा मालनो 3 पे नहीं आया जीरो जीरो नहीं निकल गया रहा नोटिक पर 0 तो बोल देंगे 3 वाला जीरो नहीं है तो एक एक करके फाइंड करके देख रहता है तो पी वन कितना होगा 1 ずूब minus 6 multiply 1 in square plus 11 multiply 1 minus 6 ये to 1 होगा ये 1 का by 1 होता है 6 multiply 1 6 होगा फिर फिर 11 multiply 1 कितना होगा 11 होगा minus 6stery 11 और 1 कितना होगा 12 वो माइनस 6 और माइनस 6 माइनस 12 यहनिके कितना है 12 माइनस 12 बढ़ाबर 0 तो क्या P एक्स बढ़ाबर 1 के उपर P1 की वेरू कितनी आगई पुलनमेल की वेरू जीरू आगई मतलब हम बोल सकते हैं तो क्या है सकाइग जीरू है फिर हम तुप भी निकालके देखते हैं तो टू क्यूब तो देखो टू क्यूब माइनस 6 मॉल्टिप्लाइट 2 स्कॉरप प्लस 11 मॉल्टिप्लाइट 2 माइनस 6 तो क्यू कि रूका टू कि ना होगा 8 होगा हम दो-3 वार कर चुगे इंको तो का स् एट इतना होगा 30 और मैंश 24 ओर माइनस 6 बार्टी 30 माइनस 30 करो तो यह भी कितना आगे यह जिद्वाग इसको भी करके देखते है तो त्री का यू माइनस 6 स्क्र imposing मोई नाइज इस्क्राइब लाउस सक्वार प्लस्कремं टिकेम प्लास सस्ट स्ट कर सेवन लुकर स्क्रीक ना बानाई 26 दिना मॉनद लुदह नाइज ञान ऑंकेब लगाव 9 też 42 नाइज डिकेड टेड़ फुर फूरो है खॉरह प्लास मिलंद ट्र g शच मैन यह कितना है याँ भी 0 आ यह तो मुलेंगे हैंस लास्ट नहीं क्या बहुत सकते हैं कि हैंस एक्स इक्षिकल वर्ड तू थ्री और अलोग देमार अधर अलोग दी जार जी रोफ अलोग दीजार जी रोफ पी एक्स इज़ एक्स पावर थी मैनस 6 एक और पर दिया वाइब इसको भी सोल कर लेते फिर नेक्ट राइट दो तिक साथ अमरा लेक्टर खतम हो जाएगा आप जिसके साथ में कुछ नम्बर्स दे रख आपके जो पुट करके देखेंगे चैनल इसको पुट करके देखेंगे जिसके ऊपर हम बोलते हैं कि वह वाला क्या होगा ऑगा जिनों हो towards क्यों जो उसको नदेखते कि अ्यूंदी उन्हीं कितना है है डिस क्रिस्व उस्व पहले फ़नटे ककाई है माइनवह करदो अदें शिंग हूं में इन सब्सक्रिक्षप्र गडा अगills करें इस अदें सुब से पहले यह पावर फो प्लस प्लस तो मैं बचा चुका हां कि वन कि इतनी प्लस नहीं पड़ेगा रिजट वन आया यह भी बन आए यह पी बनाया यह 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 भी बनाया यह यहां सब्सक्राइब इस चल रहा है उसके बाद में क्या होगा देखो कि अंटो कितना होगल कि एफकी बन तरह वाहिए बन वह सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो की पावर फॉर प्लस तू मंटिप्लाइब तू की पावर थ्री माइनस सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने जाएब तू की पावर थ्री या निया एट को टू से मल्टिप्लाइब करेंगे तो इतना है वागा तू तू जा फॉर फॉर पॉर प्लस एक शाद एक तो शाद एक शिक्तिन और तो सब्सक्राइब तू मैंनस को पावर थिक्तिन करोगे तो भी कितना है वाइन उद्वार थ्री निकालते हैं माइनस 3 पर मैं निकल वा रहा है माइनस 2 पर आप लोग खुद निकालना पुद ट्राइ करना कि यह भी 0 है यह नहीं है मैनस 3 का Q, मैनस 3 की पावर 4 प्लस 2 मुल्टिप्लाइ मैनस 3 का Q मैनस 7 मैनस 3 का स्कॉर मैनस 8 मैनस 3 प्लस 12 नवी तेया को वेलू के से लिखी है मैंने समझ में आगया हो अब देखो इसको फ़र्दर आगी शूल करना है तो देखो क्या करें चाहरा है प्लस प्लस-माइनस-माइनस-माइनस-माइनस- यानि रजल्ट तो प्लस में आगा यह तो पता चल गए तुन ऐसा दाएं कि पावर 3 करने यहां कि धी तुन इसे मैनस से चनदी सेवन कोँ डिशा प्लस फैसे माइन से करेंगे तो प्लस माइनस प्यूझ यह आप लोग खुद करके देख सकते हो मैं हमेरी केलकिशन फोड़ी आपलोगों से स्कावर करोंगे माइनस 3 को माइनस 3 से ॰ूल करोगे मायनस 3 से ॰ूर्ड 3 कुरता नो इंस 3 से करेंगो 9 देख रहेंक पर देखुत 5 के 7 से करेंगे तो स्कावर कसए रूर्थ ट्री एले ही पिर हो इत्ट को 你ृस्ते को जाए खाया बहुत सब्सक्राइब करते हैं तो यहां मैं लिख रहा हूं तो देखो कि एटीवन और ट्वंटी कितना हो गया हूं वन अंडड़ वन फिर यह कितना हो जैँगा मैं थेको एट और टू कितना हो गया है 80 or 200, 100 or 101, sorry, मैं एक मिनट में देखा, वापस से फदर बता हूँ, यह है 80 और 80 है, यहां पर 10th place कहा रहा है, 80 है, यह 20 और 100 होगे, और यह कितना होगे अब 1, यहां कितना था, 10 था, फिर इसमें 180 के अंदर 1 or 8 करेंगे, फिर 4 8 करेंगे, फिर 2 8 करेंगे, यहां कि जो 8 करते जा होगे तो कि 4 और 3 कितना होगे, और 5 और 6 कितना होगे, 11 होगे, लेकि 2 माइनस के हैं, इसलिए माइनस का 1 बद 7 आएगा, यह भी कितना आरा, 0 आ रहे है, तो मोल सकते हैं, कि माइनस 3 भी क्या होगा, इस वाले पोलिनोमिल का, एक 0 होगा, I hope यह आप लोगों के समझ में आग देख लेते हैं, इसके साथ हमारा लेक्टर खतम हो जाएगा, तो देखो, क्या बोला है, पहला केशन देखते हैं, कि इस 0 of the polynomial Px is equal x square minus 8x plus k, is the hcf of 6, 12, मतला 6, 12 का जो hcf आएगा, वो क्या होगा, इस वाले पोलिनोमिल का 0 होगा, तो हमारे को find the video के बतानी है, तो देखो इस वाले पोलिनोमिल का क्या होगा, 0 होगा, तो सबसे पहला गाम तो यह है, कि मारा hcf निकाल लेते, तो hcf of 6, 12, i hope आप लोगों को निकालना आता होगा, आप लोग फुद निकालना, हम क्या करेगे, 6 के फेक्टर कर लो, 3 multiply 2 multiply 1, और 12 के फेक्टर कर लो, 12 के फेक्टर 2 multiply 2 multiply 3 multiply 1, फिर common pairs देखनों, इसमें से, एक pair common यह आ रहा है, और एक pair common, यह आ रहा है, तो 2 multiply 3 multiply 1, बढ़ा पर 6, तो hcf कितना आएगा, 6 आएगा, तो मैं इसका hcf डाइडिक निकालना हूँ, कितना, 6, अप लोग फुद निकालना के देख सकते हो, तो अब उसने क्या बोला, यह जो 6 है, therefore उसने बोला है, कि 6 है, जिसको हम x बोल सकते है, बोल सकते है, x रावा 6 है, तो इसका result कितना मिलना चाहिए, 0 मिलना चाहिए, ठीक है, तो हम बोलेंगे, तो, क्या बोल सकते है, kis रावा 6 कितना आना चाहिए, 0 आना चाहिए, इसका मतलब, 6 स्क्वाय माइनस, e to multiply 6 plus k, कितना आना चाहिए, 0 आना चाहिए, तो कि उसने खुदी बोला है, कि x रावा 6 के है, इस वाल ये बोलिदोमेल का 0 है, 0 का मतलब क्या होता है, कि वो वेडियो जिसको वेडियो पर, बोलिदोमेल में पूट करेंगे, तो मारे रजट 0 मिलना चाहिए, तो आप से खुद बोला है, कि x रावा 6 इसका 0 है, तो हमने x रावा 6 पूट किया, तो हमने कितना मिलना चाहिए, 0 मिलना चाहिए, तो हमने क्या किया, x रावा 6 पूट करके, इसकी वेडियो क्या पूट कर दी, 0 बढ़ावर पूट कर दी, तो यहां कितना होगा, तो यहां कितना होगा 48 माइनस का 12 बढ़ा है और 12 उतर जाएंगे किसका हो जाएगा किएगर वेल्यों कितनी होगी आप उसको समझ में आगे हैं कि एक वार्फ से रिवाइद करवा देता है कि इस वाले पोलियंगा दोनों का जो हो इसका जिरो तो अब उसने बोलाया कि दोनों का एक्स पॉलिणोन्मेल का जीरो होने का क्या मतलब होगा कि अगर हम पॉलिणमेल पे एक्स के रिवार पे शिक्स खुट करेंगे तो वारा जो में जीनोच कि पूट कर दिया सिक्स का स्वाइ इतना होगा थाटी शिक्स होगा फोर मल्टिपलाई कि कितना होगा तो यह मैनस पॉटीट होगा जब दनों को समकर खेंगा और उदर कि लिए तो प्रसका ट्वेल होगा वहांने केगी विडू कितनी होगी, तो यही हमारा क्या होगा, answer होगी है, I hope यह आप लगों कि समझ में, आगे 2nd वाला जाशन प्ये इसमें इसको बॉला है ख फर्ब गहें से थे कृरकर इसको बोला थी आ किया करना है इसका जीरो है मतला वगार हम लोग पी 4 by 3 पुट करें तो डिजन कितना मिलेगा जीरो मिलेगा क्यों क्यों कि ये वाला जो वेल्यू है वह इस पोलिदोमेल का जीरो दियावा एक एंदर तो हम क्या करेंगे बस यह साधी चीट करने वाले जान जाए एक से वाहां क्या रिप् अब तो देखो 6 multiply 4 upon 3 का Q minus 11 multiply 4 upon 3 का square plus k multiply 4 upon 3 minus 20 परावर कितना होना चीए 0 होना चीए तो देखो यह कितना होगा 6 multiply 4 का Q ओर फोर्चा 1616 for the 64 divided by 3 का Q क्या होगा क्या होगा तूरील क्या क्या होगा 27 मैने सब्सक्रावर क्या होगा प्लस 4 k divided by 3 minus 20 बरावर चीए 0 सब्सक्राइब निकाले तो को सब्सक्राइब करें तो इसको सब्सक्राइब करें अब यहां देखू यह किसी से भी डिवाइब नहीं हो रहा है अब 16 को 11 से मल्टिप्लाइ करना है तो पहले 16 को 10 दाइं करोगे 160 होगा फिर एक बार और करोगे 60 रोड़ें कर दो तो कितना होगा माईनस 176 दिवाइब नई होगे यहांपे क्या होगा यहसे चलेगा 4 के डिवाइब बयुक्तरी और माईनस 22 को हूद ले जातो प्लस 20 होगा हाए इधार किक को इंपते को म संच बोलत पीमाने। हUI ग incubus भूल हो यहीं है और फिर फॉद्व माइनस पॉलत जी आगे हिआँ-टो मेज़ित लिए प़ेंट भून्टीयत अपया ठीक ड़लाों माने पनिते इस तो बन अन अईच इसको इसे डिवाइड करोगी 9 ताइम डिवाइड होगा 9 को 20 से मुटिप्लाइब करोगे तो 180 आएगा माइनस इसको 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 एडिट करो पेड़े वन एक और वन एक होता तो कितना होता 360 लेकिन यह चार कम है यह जानिकि 356 में से कितना माइनस करना 128 तो कितना आएगा और थ्री में से बन गया तो तो आएगा और यहां कितना आगे हम नागे ठीक है अब आगे सोल करके देख लो कि यह डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा होगा हम लोग फिर आगे इस से सोल करके देखते हैं तो यह 4 अपोन 3 इदर मुल्टिप्लाइन होदर जाके डिवाइड अब देखो 3 वन जा 3 4 5 जा कितना होगा 20 और उसके बाद में बचा कितना टूँ 4 7 जा कि यहां पर जो तो तो नहीं कि इसको इसको इससे डिवाइट शोटना यह कितना होगा जाएगा यहां पर फोड़ी सी कैल्कुलेशन करनी पड़ी है, बाके और कुछ भी नहीं है, जो सिंपल था, तरीका था, वही हमने फोलो किया, एक सी रहा पर फोल पांथ रिपूट कर दिया, उसको उसने खुद बोला है कि जीरो है, जो जीरो के रहा पर पूट कर दिया गया, इसमें आप लोगों को ध्यान डखना है कि साइन हो अगे आपको कैसे प्रांस कोच करना है, एक लिए से दूसरी दे के कैसे लेके जाना है, उसमें अगर थोड़ी से भी मिस्टेक होगी, तो आंसर हमारा गलत हो जाएगा, अब हमारा देखते हैं नेक्स्ट एक्स्ट इसके सा आप लोगों को पता होने चाहिए, तो देखो, कि if x is equal 2 and x is equal 0 are the 0 of the polynomial of px, 2x cube minus 5x उसका plus ax plus b, यह उसमें क्या बहुत है, एक्स बराबर 2 भी इसका 0 है, x बराबर 0 भी इसका 0, मतब एक्स बराबर 2 के उपर भी इसकी value कितनी आएगी, 0 हैगी, एक्स बराबर 0 के इसकी value कितन इसका मतब हम बोल सकते हैं, एक चीर हमें समझ में आती है कि p2 बराबर भी कितना आएगा, 0 हैगा, तो यहां से रेको put करते हैं, 2 multiplied 2 का Q, minus 5 multiplied 2 square plus a multiplied 2 plus b बराबर 0, कि उसनों बोलना है, x बराबर 2 का 0, यहां पे क्या 2 का Q कितना होगा, 8 होगा, 8 को 2 से multiply करोगे 16, 2 का square कितना ह 4 होगा, 4 को minus 5 से multiply करोगे minus 20, और यहां पे plus का 2 a plus b बराबर 0 होगे, अब देखो यहां पे, यह कितना होगा, 16 minus 20 minus 4 होगा, जिसको उदा लेके जाओगे, तो किसका हो जाएगा, plus का 4 हो जाएगा, यहांनि 2 a plus b बराबर 4 होगे, इसको हमें काम करता है, इक्विएशन नमर 1 देदेता है, करकि अभी अभी हमारे को क्या है, x कराबर 0 भी तो क्या है, इसका एक 0 है, तो हम इसके हिसाब से लिकालेगे, तो इच्शे बोला है कि x कराबर 0 भी इसका 0 है, जो यहां पे क्या होगा, 2 multiply 0 q minus 5 multiply 0 square plus a multiply 0 plus b b बराबर 0 होगे, यह तो सारी क्या होगे, यह बी 0, जहां भी जहां भी 0 से मैंटिप्लाइं करोगी 0 हो जाएगा है यहां से हमें b की वैल्यू कितनी मिली? 0 मिली अग इस b की वैल्यू यहां पुड कर दो तो तो 2 a प्लस b की जगे पे 0 बडाबर 4 होगा और 2 इदर मैं उदर जाके क्या हो जाएगा? दिवाइट हो जाएगा, फोर्ट को तू से डिवाइट करोगे तो कितना है अगा, तू आईगा, बतलब जो हमारे A और B की वेल्यू निकालनी थी, तो A की वेल्यू तो 2 आई, और B की वेल्यू कितनी आई है, 0 आई है, I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आगे, यूँकि इसे नोट कर लिए, इसी के साथ आज का लेक्चर हमारा खतम होता है, इसके जो हमबर की क्वेशन होगी, DPP होगी, मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूगा, आप लोगों के लिए, तो आप वहाँ से डाउनलोड करके कुछ सोल कीजिए, वहाँ पे आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवा दूगा, जैसे option वाले question है, तो कौन सा option टिक मतलब करक्ट option होगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कीजिए, उनको सोल कीजिए, उसके बाद में क्या कीजिए, अपने answers को चेक कीजिए, वहाँ पे जो answers given है, और अगर फिर भी आप के लिए अपलोड कर दिया जाए, इसके साथ आगर आपने को वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और बेल आइगन को दबा लेजिए, जिससे की आगे आने वाले सभ लेक्चर्स के आप लगों को नोटिफिकेशन मिलते रहे, तब तक के लिए थैंक यू,